अगर आप knee pain experience करते हैं जिसकी वज़े से आप सूर्य नमस्कार नहीं कर पाते देन दिस वीडियो इस फो यू नमस्ते, I am Yogini Juhi Kapoor, Welcome to my channel आज के वीडियो में हम सीखेंगे modified सूर्य नमस्कार का ऐसा variation जो knee pain वाले लोग भी कर सकते हैं अगर आप knee pain की वज़े से सूर्य नमस्कार से दूर भागते हैं क्योंकि आपकी knee bend होते ही आपको दर्द महसूस होता है या आप lunge position में uncomfortable महसूस करते हैं ऐसे सारे cases में आप इस particular variation को practice कर सकते हैं इससे पहले कि हम सूर्य नमस्कार का ये modified variation सीखें कुछ contra indications जान लेते हैं अगर आप pregnant हैं तो ये technique avoid कीजिए साथ ही अगर आप periods में हैं तब भी इस particular variation को totally avoid करें अगर आपको neck pain, frozen shoulders, back pain या cervical spondylitis है ऐसे cases में भी आप ये particular variation avoid कीजिए अगर आप wrist pain या wrist injury experience कर रहे हैं ये particular variation avoid कीजिए wrist pain और wrist injury के लिए मैंने एक separate सूर्य नमस्कार का modified variation और अपने channel पे डाला हुआ है तो आप उस video को refer कर सकते हैं तो चलिए without wasting any further time सीखते हैं सूर्य नमस्कार modified variation for people with knee pain let's get started hands in namaste feet together inhale करते हुए हातों को ऊपर ले जाए हस्त उत्तानासन exhale करते हुए हातों को नीचे ले आए हस्त पदासन inhale करते हुए हातों की मदद से walk करेंगे और आगे की तरफ जाएंगे into shoulder plank position exhale the breath keep your hip parallel to floor अब pelvic को push करेंगे towards floor inhale upward dog position exhale करते हुए हिप को lift करेंगे into downward dog position hip like a mountain shape inhale करते हुए हातों को पेरों की तरफ ले जाएंगे हस्त पदासन exhale the breath और finally inhale करते हुए हातों को ऊपर ले आएंगे हस्त उत्तानासन give a backward arch release करेंगे हातों को in namaste sthith prathnasan तो चलिए इसका एक और round करते हैं inhale हस्त उत्तानासन give a backward arch हातों को ऊपर रखें exhale हस्त पदासन हातों को नीचे ले आएं हातों की मदद से walk करते हुए आगे जाएंगे inhale करते हुए come into shoulder plank shoulder plank में exhale करेंगे और slowly pelvic को floor की तरफ पुश करेंगे inhale upward dog exhale downward dog lift your hip like a mountain inhale हातों का इस्तमाल करते हुए पेरों की तरफ आजाएंगे in hastपदासन exhale the breath और slowly हातों को ऊपर ले आए inhale हास्त उत्तानासन release करते हुए normal breathing करें नमस्ते स्थित्राथनासन I hope आपको सूर्य नमस्कार का ये modified variation पसंद आया होगा मुझे comments में बताएगा कि ऐसे कौन से issues हैं जिसकी वज़े से आप सूर्य नमस्कार नहीं कर पाते और मैं आपके लिए ज़रूर एक modified variation बनाऊंगी और उसका वीडियो आपके साथ शेर करूंगी डोंट फोगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल तांक यू नमस्ते ओम नमस्षिवाया